नमस्कार, मैं कविता उनियाल, आप देख रहे हैं Media Today TV. अमेरिका को पीछे छोड़ चीन दुनिया की सबसे बड़ी ताकत बन गया है। समुद्र के अंदर चीनी नौसेना के पास जितने युद्धपोत और पनडुब्बियां शामिल हैं, उतनी अमेरिका के पास भी नहीं है। चीन इस समय काफी तेजी से अपनी नौसेना के लिए युद्धपोत और पनडुब्बियों का निर्माण कर रहा है। चीन की बासठ में से सात पनडुब्बियां परमाणु शक्ति से चलती हैं। ऐसे में पारंपरिक ईंधन के रूप में भी उससे ज्यादा खर्च नहीं करना पड़ रहा है। साल 2015 में चीनी नौसेना ने अपनी ताकत को अमेरिकी नौसेना के बराबर करने के लिए व्यापक मुहिम चलाई थी। एक अमेरिकी रिपोर्ट के मुताबिक चीन के राष्ट्रपति Xi Jinping ने कुछ साल पहले अपनी नौसेना को दुनिया की सबसे बड़ी ताकतवर नौसेना बनाने का संकल्प लिया था, जिसे देखते हुए साल 2018 में चीनी आर्मी ने समुद्र में अपनी ताकत का प्रदर्शन किया था। इसमें एक साथ 48 युद्धपोत, दर्जनों लड़ाकू विमान और 10,000 से अधिक नौसैनिक शामिल हुए थे। यूएस इंटेलिजेंस के मुताबिक 2020 तक चीन समुद्र में 360 से अधिक युद्धपोत की तैनाती कर चुका है, जो उसे दुनिया में समुद्र की सबसे बड़ी ताकत बनाता है। अमेरिकी नेवी का ये खुलासा पूरी दुनिया के लिए खतरे की घंटी से कम नहीं है, क्योंकि चीन जिस तरह से रक्षा क्षेत्र में खर्च कर रहा है, उसकी विस्तारवादी नीति आने वाले समय में विश्व को युद्ध की तरफ धकेल सकती है। चीन ने अपने नेवल शिपयार्ड को सख्त निर्देश देते हुए कहा है कि जो भी जहाज बनेगा वो सबसे अच्छा जहाज बनना चाहिए। चीन पहले से ही जहाज निर्माण के क्षेत्र में माहिर रहा है। जाहिर है कि सुप्रीम कमांडर का निर्देश पाने के बाद से ही चीनी नौसेना ने पिछले पांच छह सालों में अपनी ताकत को कई गुना बढ़ा लिया है। अब चीन को आगे निकलता देख अमेरिकी नेवी आने वाले वक्त में अपने युद्धपोतों की संख्या दो सौ सत्तानवे से 355 करने की योजना बना रही है। हालांकि चीन के राष्ट्रपति Xi Jinping अपने भाषण में कई बार दावा कर चुके हैं कि उनकी सेना का मकसद किसी देश पर हमला करना नहीं है। ऐसे में अब ये सवाल उठता है कि चीन अपनी नौसेना की ताकत को इतनी तेजी से क्यों बढ़ा रहा है। साल 2018 का वो दिन आज भी याद आता है जब चीन की नौसेना के युद्धपोत में सवार होकर चीन के राष्ट्रपति Xi Jinping ने साउथ चाइना सी में अपनी शक्ति का प्रदर्शन किया था। चीन के शिप मिनटों में दुश्मन देशों के समुद्री किनारों पर हजारों की संख्या में चीनी सैनिकों को पहुंचा सकते हैं। ऐसे में ये उन देशों के लिए खतरे की बात है जिनका चीन के साथ समुद्री विवाद है। ताइवान इस समय चीन की नजरों में सबसे बड़ा कांटा है। अमेरिका को खतरा है कि चीन कभी भी ताइवान पर हमला कर सकता है। ऐसे में अंदेशा लगाया जा रहा है कि चीन अगर ताइवान पर एक बार कब्जा कर लेगा तो वो किसी भी कीमत पर पीछे नहीं हटेगा। चीन के सबसे शक्तिशाली नेता बने Xi Jinping चीनी नौसेना को एक ऐसी ताकत प्रदान करने जा रहे हैं जो दुनिया के सात महासागरों में चीन की महानता और शक्ति को दिखाती है। ओएनआई ने भविष्यवाणी की है कि आज से चार साल बाद 2025 तक चीन के पास 400 जंगी बेड़े होंगे। दुनिया की सबसे बड़ी नौसेना बनाने के बाद भी चीन की भूख शांत नहीं हुई है। वो आगे भी एडवांस युद्धपोत, पनडुब्बियां, एयरक्राफ्ट कैरियर, लड़ाकू विमान और शिप का निर्माण तेजी से कर रहा है।
अब ऐसे में संभावना जताई जा रही है कि आने वाले समय में चीन की नौसेना की ताकत और भी ज्यादा बढ़ने वाली है, जिससे इसकी मौजूदगी दुनिया के हर एक कोने में होगी। अब मिलेंगे अगली खबर के साथ। आपको मेरी ये न्यूज कैसी लगे मुझे कमेंट करके जरूर बताएं और हमारे media today TV चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मेरी न्यूज सबसे पहले आप तक पहुंचे। शुक्रिया।